emics पेसमूरetzt इसे हां करेंगे। सब्सक्रीज के बारे में आप किस तरीके से अफंड़न करते हैं किस तरीके से अपने पूंगों से ठीक सकते हैं तो अगर आप भी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाएगे करें चैनल को सब्सक्राइब ताकि आने वाली हर नई वीडियो आपको पहले में सके है तो चलते हैं टापेक की तरफ आज का मेरा तॉपक है वह है यूरिक असे हैं अगर हम लोग जिस तरीके से सोच रहे होते हैं कि यूरिक एसिड उस तरीक त़रीक हो सकता है यह एक नहीं हो सकता यह आपको साथ बताऊंगी कि हम लोग एंटीबियोटिक देते तो जरूर है लेकि हमारा यूरिक ऐसे ठीक नहीं होता उसके लिए हमने अपने आपको सही अप्रोच पे लेकर आना है हमने अपनी बॉडी को इस तरीके से रखना है कि हमारा यूरिक ऐसे जो है वो नॉर्मल बने तो क्या होता है यूरिक ऐसे दो तरीके से हमारे जिसम के अंदर बढ़ होता है कैसे एक तो उसकी एक्स्ट्रा प्रोडेक्शन होना शुरू हो जाती है या फिर हमारी किड्निस को अलिमिनेट नहीं कर लिए होती है और यह एक वेस्ट प्रोडेक्ट होती है जो हर इनसान के जिसम के के अंदर होती हैं लेकिन हम अपनी बाड़ी को इस तरीके से हेलप आउट कर सकते हैं कि हम खुछ से यूरिक आइसिट को कम मिगदार बहुत साथा कम नहीं कि नॉर्माल मिगदार में रख सकें अगर यूरिक आइसिट की मिगदार बढ़ जाएगी तो हमें किड्नी स्टोन हो सकता है हमें डायबिटीज हो सकती है और हमें बून्स के अंदर फ्रैक्चर आना शुरू हो जाते हैं और अगर हमारा यूरिक आइसिट कम हो जाएगा उसका लेविल बहुत जादा कम हो जाएगा तो हमें ब्रेन में प्राब्लम्स आना शुरू हो जाएंगी तो अल्साइमर ब्रेन प्रॉब्लम्स आएंगी अल्साइमर जैसी बीमारियां आना शुरू हो जाएंगी तो गुड नियूस यह है कि हम लोग अपनी यूरिक एसिट के लेवल को खुद से ठीक कर सकते हैं कुछ चंद ऐसे फूर्स हैं जिने खाने से हमारा यूरिक एसिट बढ़ जाता है अगर आम नहीं खाएंगे तो हमारा यूरिक एसिट लेवल में रहेगा तो चलते हैं कि वह कौन-कौन से फूड है पहले नमर पर हैं फ्रॉक्टोस ठीक है तो डॉक्टर जॉन जो जो पुर्फेसर है पुर्फेसर ऑफ मेडिशन यूणिवर्सटी आफ कोलाडू ठीक है यह क्या कहते हैं कि अगर यूरिक एसिट जो है वह फ्रॉक्टोस खाने से प्रिक भोप में हमारे जिसान के अंदर बर्ला होता है मैं फ्रॉक्ट रेचा है ये ऐसे हैं शूर्स योगर्ट सारे होते हैं उसे खाने से योगर्ट सारे होते हैं उसे खाने से भी हमारा योडिक ऐसे बढ़ जाता है आइस क्रीम के अंदर भी जो है वो फुक्तुस होता है जिसे हमारा योडिक ऐसे बढ़ सकता है अभी तो फुक्तुस है यह बन किस से रहा है यह कॉर्ण तो पाकित्ता में सबसे जाथा पैसा कमाने वाली कमपशी मीजों कॉमसी है। उसके अंदर क्या करते हैं। फ्रुक्टस डालते हैं। रखने बच्रे अजायों की चाड़ा ना कि उत्या शॉक्ता होता है। सबस्के जायों हुआ है। सबस्क्राइब। फ्रक्रप्रक्रटाज टालते हैं अब हमारी वाइड चीना हारे 50%% करोराइसे मौझूद होता है और किश मिश के अंदर भी 40-50% फुक्ट्स मौझूद होता है अलकोहल बेर इन सारी चीज़ों के अंदर फुक्ट्स मौझूद होता है जो हमारे यूरिक एसब को बढ़ा रहा होता है जब हम किसी इनसान को यह कहते हैं घुषा इस अगर अगर आप के रहा अगर हम पुरा दी में 120 ग्राप्रोटीम खाते हैं तो हमारा 1 mm पर डेसी लीटर हमारा तो यूरिक असिड शूरी तो हमारा प्रोटीम से नहीं बड़ा होता ये एक गलत बात है आप डॉक्टर्स कहते हैं कि आप फूट खा सकते हैं अब चेरी एक फूट रहा ठीक है ना चेरी अगर आठ खाएंगे तो वह आपको नुक्सान नहीं देगी अगर आपने चेरी 15 खा ली तो उसके अंगर फूट्रस है वह आपको नुक्सान दे जाएगा वह आपके यूरिक प्रॉबलम होती है उनके लिए कीटो डाइड उनके लिए इंटेमिटेड फास्टिंग नहीं है उन्हें यह चीजे नहीं करनी अब मैं यह पताऊनी कि कौन सी वह चीजे हैं जो आपको हेल्प करेंगे आपके यूरिक एसिट को ठीक करने में पानी जितना ज्यादा पानी आपको पिशाब आएगा यह वेस्ट प्रोड़क्ट आपकी जिसम से बाहर निकलेगा ठीक है पानी का इंटेक आपने ज्यादा रखना है अगर आपने ग्रीन वेजिटेवल्स लेनी है पकान के खानी है तो उनको ज्यादा कुख नहीं करना है वह भी बहुत ज्यादा आप का यूरिक ऐसे बहुत जल्दी कम हो जाता है फिर ओमेगा 3 के सप्लिमेंस आते हैं वो लेने है आपने अगर आप बहुत ज्यादा अगर आपको पेन होता है बहुत साही लोगों को यह जोड़ों में पेन हो रहा हुता है यूरिक एसद के वैसे अंगूठे के अंदर पाओ मैंने यह वीडियो बनाई है ताके आप लोग खुछ से अपनी राइट अपरोच करके अंटीबाटिक की तरफ ना जाए और खुछ से कुछ चीजों को रोग के अपनी यूरिक एसद को कंट्रोल में कर सकते हैं आज की वीडियो चलेगी तो लाइक करें चैनल को सब्सक्रा